हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आलोक राज और मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं तेईस फरवरी 2019 का करंट अफेयर्स। फ्रेंड्स, आज के करंट अफेयर्स में हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से महत्वपूर्ण घटनाएं हुई है और साथ में ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि उनसे किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं और उनकी पूरी व्याख्या भी जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आप सभी से निवेदन करना चाहता हूं कि यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, दाएं साइड में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि अगली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस रक्षा उपकरण निर्माता कंपनी ने एयरो इंडिया 2019 में एफ ट्वेंटी वन लड़ाकू विमान के संशोधन संशोधित रूप को पेश किया है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, चार में से जो सही है वो आपको टिक लगाना है। फ्रेंड्स, एक आपको कागज़ लेना है और एक पेन लेनी है और आपके अनुसार जो सही है उस पर लिखते जाना है, लास्ट में काउंट करके बताते जाना है, बता देना है कि आपने कितना सही हुआ है कमेंट बॉक्स में। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अब इसका जो सही उत्तर होगा वो बता दीजिए पहला का। तो मैं बताता हूँ, पहला का जो सही उत्तर होगा वो बी होगा। लॉकहीड मार्टिन इस रक्षा उपकरण निर्माता कंपनी का नाम है, जिसने एशिया के सबसे बड़े एयर शो एरो इंडिया 2019 एफ एरो इंडिया 2019 में एफ ट्वेंटी वन मल्टी रोल लड़ाकू विमान का अनावरण किया। ठीक है, तो इसका सही उत्तर बी है। चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है हाल ही में किस स्थान पर हिंदी प्रचार सभा में महात्मा गांधी के प्रतिमा का अनावरण किया? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? आपके सामने चार ऑप्शन है। चलिए इसका सही उत्तर होगा बी, यानी कि लखनऊ। इन्होंने लखनऊ में महात्मा गांधी के प्रतिमा का अनावरण किया हिंदी प्रचार सभा में। ठीक, अगला है कि किस नवरत्न कंपनी द्वारा एक ऐसा atomic sorry atmospheric water generator बनाया गया है जो कि वायुमंडल की नमी से पानी बना सकता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ऐसे करके, state steel authority of India. तो आपके अनुसार कौन सा सही होगा इस पर टिक लगा लीजिए। चलिए आप लोग सही उत्तर लगा लिया होंगे तो मैं बता देता हूँ, इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, भेल बालक भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। ठीक है, तीन का सही उत्तर डी होगा। और ये रक्षा मंत्रालय की एक नौ ये नवरत्न कंपनी है और इसका नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड। ठीक है, और इसने एक ऐसे नए उत्पाद का आविष्कार किया है जो कि एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर के नाम से है और ये जो है वायुमंडल की नमी से पानी बना सकता है। ठीक, अगला चौथा देखते हैं। चौथा है कि हाल ही में पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार भारत में कितने लोग धातु प्रदूषित पानी पीने के लिए मजबूर हैं? चार करोड़, छः करोड़, आठ करोड़, दस करोड़। तो आपके अनुसार कौन सा सही होगा ये बताइए। तो चलिए मैं बताता हूँ, इसका सही उत्तर चार करोड़ होगा, यानी कि चार करोड़ लोग जो है प्रदूषित पानी पीने के लिए मजबूर है भारत में। चलिए अगला है कि अस्पतालों और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के लिए राष्ट्रीय प्रमाणन बोर्ड एन ए बी एच ने एंटी लेवल प्रमाणन प्रक्रिया सरल बनाने के लिए किस नाम से पोर्टल आरंभ किया है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा आपके अनुसार? हम्म, आपके सामने चार ऑप्शन है। चलिए मैं इसका सही उत्तर बता देता हूँ। सही उत्तर इसका बी होगा, होप। ठीक है, यानी कि अस्पतालों और स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के लिए राष्ट्रीय प्रमाणन बोर्ड ने एंटी लेवल प्रमाण प्रक्रिया सरल बनाने के लिए होप एच ओ पी ई नाम से एक नया पोर्टल की शुरुआत की है। चलिए अगला देखते हैं। छठा जो है यह है कि भारत में किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने कम से कम लोगों का इस्तेमाल कर कुंभ और हज जैसे भीड़ भाड़ वाले आयोजनों में भगदड़ रोकने में मदद करने के लिए एक एल्गोरिदम बनाया हुआ है। तो ये कौन सी आईआईटी है और वहाँ के शोधकर्ताओं ने ऐसा काम किया है, तो आपको बताना है। ए मद्रास और बी कानपुर और डी दिल्ली और डी जो है खड़गपुर। तो आपके अनुसार कौन सा सही होगा ये बताना है। चलिए फ्रेंड्स, छठा का जो होगा वो ए होगा, यानी कि आईआईटी मद्रास ने एस, एक ऐसा एल्गोरिदम बनाया हुआ है जो कि जिसके इस्तेमाल से कुंभ और हज जैसे भीड़ भाड़ वाले स्थानों पर भगदड़ से जो मृत्यु हो जाती है उसको रोकने के लिए इन्होंने बनाया हुआ है आईआईटी मद्रास। तो ये याद रखिएगा। अगला सतवा जो है यह है कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी कर असम राइफल को पूर्वोत्तर राज्य असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड और किस राज्य में इनके साथ बिना वारंट के किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार करने या किसी की भी तलाशी लेने का अधिकार दिया गया है। तो A Sikkim, B Mizoram, C Tripura और डी मेघालय। तो आपके अनुसार कौन सा सही होगा ये बताना है। तो चलिए इसका जो सही उत्तर होगा वो मिजोरम होगा, यानी कि अभी केंद्र सरकार ने एक अधिसूचना जारी की हुई है जिसमें पूर्वोत्तर राज्य में असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड और मिजोरम में किसी भी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तारी की जा सकती है और उसकी तलाशी भी ले जा ली जा सकती है। ऐसा अधिकार इस इन्होंने केंद्र सरकार ने पुलिस बल को दिया हुआ है।
चलिए आठवां जो है यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के सिविल सेवा न्यायिक शाखा भर्ती नियम उन्नीस सौ पंचानवे के नियम फाइव ए को रद्द कर दिया है। तो फाइव ए नियम क्या है इसको भी देखेंगे, पहले ये देख लेते हैं इसका सही उत्तर क्या होगा। इसका सही उत्तर फ्रेंड्स आठवां का जो होगा वो सी होगा, यानी कि ये जो नियम था इस नियम के तहत फाइव ए जो था उन्नीस सौ पंचानवे का नियम फाइव ए जो था, इसके अनुसार प्रारंभिक परीक्षा में, मतलब सिविल सेवा न्यायिक शाखा की प्रारंभिक परीक्षा में बैठने वालों में जो मतलब क्वालिफाई किया जाता था प्री परीक्षा मेंस परीक्षा के लिए, वो दस परसेंट लोगों को ही मुख्य परीक्षा के लिए क्वालिफाई किया जाता था। तो इस नियम में जो था मतलब ऐसा प्रावधान था, तो इसको क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है। तो ये बिहार सिविल सेवा न्यायिक शाखा भर्ती, तो आपने ये भी जाना कि कितना परसेंट नियम था, तो उसको रद्द कर दिया गया है। अगला जो है यह है कि कर्मचारी भविष्य निधि जो है संगठन, इसने 21 फरवरी 2019 को अपने अंशधारकों को वित्त वर्ष 2018-19 के लिए अपनी जमाओं पीएफ पर कितने प्रतिशत ब्याज की बढ़ोतरी की घोषणा की हुई है। तो 0.20 परसेंट और 0.30 प्रतिशत, तो ऐसे आपको बताना है इसके इसमें कौन सा सही उत्तर है। तो चलिए फ्रेंड्स इसका सही उत्तर मैं बता देता हूँ कौन सा होगा। इसका जो आठवां का सही उत्तर होगा वो सी होगा, zero point four zero percent। यानी कि इस घोषणा के बाद पीएफ खाता धारकों को अब 8.55 के स्थान पे जो है 8.65 परसेंट ब्याज मिलेगा, ठीक है, जो पीएफ खाता धारक होंगे। अगला दसवां क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दक्षिण कोरिया का एक पुरस्कार है सियोल शांति पुरस्कार 2018 से नवाजा गया है, और यह पुरस्कार पाने वाले निम्न में से कौन से भारतीय हैं? ठीक है, तो कौन से भारतीय बन गए हैं, पहले, दूसरे, चौथा। तो इन्हें पुरस्कार मिला गया, दिया गया है नरेंद्र मोदी जी को, और ये दक्षिण कोरिया का सियोल शांति पुरस्कार के नाम से है। तो फ्रेंड्स ये आप यहाँ ध्यान रखिएगा कि इनको ये पहला पुरस्कार मिला हुआ है, इसका ये सही है।